आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है, चित्र में एक आदर्श गैस का कार्नो-चक्र प्रदर्शित किया गया है। माना कि प्रक्रमों ए से बी, बी से सी, सी से डी तथा डी से ए के दौरान निकाय द्वारा किए गए कार्य क्रमशः हमारा क्या है, W A B, W B C, W C D तथा डब्ल्यू डी ए है। तो निम्न संबंधों पर विचार कीजिए। पहला हमारा संबंध क्या दिया गया है, हमारा डब्ल्यू ए से बी डब्ल्यू प्लस डब्ल्यू बी से सी प्लस डब्ल्यू सी से डी प्लस डब्ल्यू डी से ए ग्रेटर देन हमारा जीरो है। सेकंड संबंध हमें दिए गिवन है, यही हमारा डब्ल्यू ए से बी है, डब्ल्यू बी से बी प्लस डब्ल्यू सी से डी प्लस डब्ल्यू डी से डी से ए लेस देन हमारा जीरो है। अब डब्ल्यू ए से बी प्लस डब्ल्यू सी से डी ग्रेटर देन जीरो है और फोर्थ हमें क्या बोला जा रहा है, डब्ल्यू बी से सी प्लस डब्ल्यू डी से ए बराबर जीरो है। तो निम्न में से कौन सा या कौन से संबंध सत्य हैं हमें ये बताने हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन गिवन है। पहला हमारा है केवल फर्स्ट और थर्ड संबंध, केवल थर्ड और फोर्थ, केवल वन थर्ड और फोर्थ, और फोर्थ हमारा ऑप्शन है केवल two three and four. Okay, question को हम इस फिगर के थ्रू समझते हैं। ये फिगर हमारा जो है क्वेश्चन में गिवन है। तो हमें क्या गिवन है, यहाँ पे P और V के बीच हमारा ग्राफ गिवन है और हमारा A से B, B से C, C से D और D से A हमारा एक चक्रीय प्रक्रम है। तो हमें क्या बताना है, हमें ये बताना है इसमें से हमारा जो है कौन सा संबंध हमारा सही होगा। एक्चुअली ये जो हमारी लाइन है, ये हमारी लाइन इस तरीके से हमारी जो है सीधी लाइन है और ये भी लाइन हमारा क्या है, ये भी हमारा लाइन सीधी है, जो यहाँ पे हल्का सा कर्व बन गया तो हमारा ग्राफ में जो है ये लाइन है हमारी सीधी है। तो मीन्स यहाँ पे बी से सी में हमारा आयतन नियत है और डी से ए में हमारा क्या है, आयतन यहाँ पे नियत है। ओके, अब इसके बाद हमें बताना है कौन सा संबंध सही होगा। तो ये हमारा अगर हम चक्रीय प्रक्रम को अपने देखें तो ये चक्रीय प्रक्रम हमारा क्या है, हमारा यहाँ पे ये चक्रीय प्रक्रम क्या है, दक्षिणावर्त है। तो अगर हमारा प्रक्रम जो है क्लॉकवाइज होता है, मीन्स दक्षिणावर्त होता है, अगर हमारा जो है कोई भी साइक्लिक प्रोसेस हो, अगर हमारा प्रक्रम क्या हो, प्रक्रम हमारा दक्षिणावर्त हो, तो हमारा उस कंडीशन में क्या होता है, प्रक्रम अगर, अगर हमारा दक्षिणावर्त होता है तो उस कंडीशन हमारा होता है कि हमारा जो है निकाय द्वारा कार्य किया जाता है। किसके द्वारा कार्य किया जाता है, निकाय द्वारा कार्य किया जाता है। अगर प्रक्रम हमारा दक्षिणावर्त है तो निकाय द्वारा कार्य किया जाता है और निकाय द्वारा कार्य हमारा क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो नेटवर्क हमारा किसके द्वारा होता है, निकाय द्वारा कार्य किया जाता है। और इस कंडीशन हमारा जो है, जो W होता है ये हमारा क्या होता है, W टोटल हमारा क्या होता है, ये धनात्मक आता है। अगर हमारा चक्रम, अगर हमारा जो है प्रक्रम जो है चक्रीय हो, अगर प्रक्रम चक्रीय हो तो उस कंडीशन में हमारा जो है क्या होता है कि अगर हमारा प्रक्रम दक्षिणावर्त है, दक्षिणावर्त है तो उस कंडीशन निकाय द्वारा कार्य होता है और हमारा टोटल कार्य क्या होता है, धनात्मक होता है। तो अगर हम यहाँ पे अब संबंध को देखें, डब्ल्यू ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ए, कार्य हमारे यहाँ पे क्या दिया है, ग्रेटर देन जीरो, मीन्स ये धनात्मक है। तो इसका ये मतलब है कि जो हमारा पहला कथन है पहला जो संबंध दिया गया है ये हमारा क्या है, ये हमारा सत्य है। पहला संबंध हमारा सत्य है और सेकंड संबंध में हमारा निगेटिव दिया गया है, तो सेकंड संबंध हमारा क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। तो अब जो, अब जिस जिस ऑप्शन में हमारा सेकंड बोला जा रहा है वो ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन हमारा रॉन्ग हो जाएगा। अब इसके बाद पहला कथन तो सत्य आ गया। अब अगर हम यहाँ पे थर्ड ऑप्शन को देखें, थर्ड में हमें बोला जा रहा है कि ए से बी और सी सी से डी हमारा ग्रेटर देन जीरो और फोर्थ में बोला जा रहा है बी से सी और डी से हमारा जीरो है। तो बी से सी, बी से सी हमारा क्या है, आयतन नियत है और हमारे डी से ए में भी आयतन नियत है। तो हमारा जो कार्य होता है, कार्य का जो हमारा फार्मूला होता है, वर्क डन हमारा कार्य जो होता है वो क्या होता है, हमारा W इक्वल टू हमारा होता है P इंटू डेल्टा वी के बराबर होता है। अगर हमारा आयतन नियत हो जाए, अगर हमारा आयतन जो है नियत हो जाए, उस कंडीशन क्या हो जाएगा, अगर हमारा आयतन नियत हो जाए तो उस कंडीशन हो जाएगा हमारा डेल्टा वी इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और डेल्टा वी जीरो हो जाएगा तो हमारा जो किया गया कार्य क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। तो मीन्स हमारा क्या हो, हो रहा है कि हमारा बी से सी और डी से ए में हमारा जो है आयतन नियत हो गया, आयतन नियत हो गया तो किया गया कार्य जीरो हो जाएगा। इसलिए डब्ल्यू बी से सी प्लस डब्ल्यू डी से ए में हमारा कार्य जीरो है, तो इसलिए हमारा यहाँ पे ये वाला संबंध क्या है, फोर्थ वाला संबंध भी हमारा सही है, सेकंड वाला संबंध हमारा रॉन्ग है, फर्स्ट हमारा सही है। अब अगर हमारा बी से सी और डी से ए में कार्य जीरो हो जाए, मीन्स बी से सी और डी से ए में कार्य जीरो हो जाए तो हमारा ए से बी और सी से डी में हमारा कार्य ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। तो थर्ड में हमारा वही बोला जा रहा है, ए से बी और सी से डी में हमारा कार्य जीरो है, ग्रेटर देन जीरो है। इसलिए हमारा कौन कौन से संबंध सही हो गए, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ हमारे संबंध क्या है, सही है। अब अगर हम ऑप्शन को देखें तो थर्ड ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है जिसमें फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ संबंध को सही बता रहा है, इसलिए हमारा इस क्वेश्चन के लिए जो है थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।